रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर की मेजबानी में ऐतिहासिक स्वामी विवेकानंद अंडर 20 राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप का भव्य आगाज हुआ। नक्सल प्रभावित क्षेत्र नारायणपुर में रामकृष्ण मिशन आश्रम द्वारा आयोजित इस फुटबॉल टूर्नामेंट के संबंध में 29 फरवरी को अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ द्वारा घोषणा की गई थी। स्वामी कृष्ण मृतानंद असीम महाराज ने फुटबॉल टूर्नामेंट को लेकर कहा कि फुटबॉल खेलकर कोई भी भगवान के करीब आ सकता है। एक कमजोर व्यक्ति भगवत गीता के सार को नहीं समझ सकता है। इसे समझने के लिए एक व्यक्ति में फुटबॉल खिलाड़ी जैसी ताकत होनी चाहिए, इसलिए हम ये टूर्नामेंट उन्हें समर्पित करना चाहते थे।
Swami Vivekananda under twenty national football championship और ये ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने 29 फरवरी को इसका जो है घोषणा किया कि हर साल ये अंडर twenty national football championship जो है स्वामी विवेकानंद के नाम पे खेला जाएगा। एक्चुअली इसके पीछे का हिस्ट्री ये है कि हम लोग कुछ दिनों से, मैंने पिछले छः आठ महीने से हम लोग सोच रहे थे कि हमारा इतना अच्छा ग्राउंड बन बन रहा है और भविष्य में हम लोग एक नेशनल लेवल का टूर्नामेंट हम करा सकते हैं। और हमारी ये इच्छा थी कि स्वामी विवेकानंद ने ऐसा बोला है, उनके इसमें है कि गीता पढ़ने से अच्छा है कि तुम फुटबॉल खेलो तो तुम ईश्वर के करीब पहुंचोगे, क्योंकि एक जो कमज़ोर आदमी है वो गीता को समझ नहीं पाएगा। अगर गीता को अच्छे से समझना है तो तुम्हारे अंदर वो स्ट्रेंथ होना चाहिए जो एक फुटबॉल खिलाड़ी में होता है। तुम फुटबॉल अच्छे से खेल पाओगे तब जाके गीता को अच्छे से पढ़ोगे तब समझ पाओगे, क्योंकि वो गीता जो है श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण ने युद्ध मैदान में बोला गया था इसको, अर्जुन को, ना कि किसी रूम में बिठा के नहीं बोला है। तो युद्ध मैदान में योद्धा को बोला गया है कि तुम युद्ध करो, क्यों करोगे तो उसका पूरा डिटेल्स जब अर्जुन ने मना कर दिया था कि मैं युद्ध नहीं कर पाऊंगा, तब उसको समझाती है पूरा गीता जो है उस समय बोला गया। तो ये पूरे मानव जाति के कल्याण के लिए भगवान ने अर्जुन के माध्यम से सबको बताया गया। तो वो चीज़ जो है गीता को अगर समझना है तो तुम्हें वो स्ट्रेंथ होना चाहिए जो एक फुटबॉल खिलाड़ी में होता है। तो स्वामी जी ने जब फुटबॉल गेम को स्पेशली वहाँ पे नाम लिया है तो हम भी चाहते हैं कि स्वामी जी के नाम पे एक फुटबॉल टूर्नामेंट हो, इसीलिए हम लोग फुटबॉल टूर्नामेंट कराना चाह रहे थे। तो इसके लिए हमने जो आईएसएल क्लब है उनसे हमने कांटेक्ट किया, जैसे मोहन बागान, ईस्ट बंगाल, फिर चेन्नई एफसी, बेंगलुरु एफसी, इनके साथ कांटेक्ट किया कि आपके जो रिजर्व टीम होते हैं अंडर 19 के, उस टीम को हम लोग बुलाना चाहेंगे और यहाँ पे एक टूर्नामेंट कराएंगे। तो कम से कम 12 टीम जो है, 12 आईएसएल टीम से 12 टीम आएंगे और हमारा एक टीम रहेगा chattisgarh मैंने आरकेएम फुटबॉल एकेडमी का। इस प्रकार हम लोग एक टूर्नामेंट यहाँ पे करा सकते हैं। तो ये प्रपोजल जो है हमने ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को भेजा है कि आप हमें परमिशन दो ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करने के लिए। तब वहाँ के जो प्रेसिडेंट है कल्याण चौबे जी, उन्होंने बोला है कि आप इतना छोटा टूर्नामेंट क्यों कराओगे, स्वामी विवेकानंद के नाम पे होगा तो नेशनल लेवल का एक ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का टूर्नामेंट हम लोग करा सकते हैं, जो हमारे अंडर ट्वेंटी जो है वो अभी नहीं हो रहा है, जिसको हम इसमें डाल सकते हैं। देखिए अंडर सेवनटीन के बाद संतोष ट्रॉफी सीनियर लीग होता है और अंडर सेवनटीन जो यूथ लीग होता है, इस बीच में कोई अंडर ट्वेंटी या अंडर नाइनटीन कुछ नहीं है। तो ये गैप फिलिंग के लिए एक अंडर ट्वेंटी अगर हम लोग शुरू कर पाते हैं तो वो गैप फिलिंग हो जाएगी कि अंडर सेवनटीन के बाद जो एक बच्चा है सत्रह साल का या सत्रह से कम उम्र का, वो एकदम फिर सीनियर में चला जाता है तो बीस बाईस साल हो जाता है। तो इसके बीच में जो बीस साल के अंदर में सत्रह से ऊपर और बीस साल के नीचे वाले लड़के हैं, इनको कहीं चांस नहीं मिल रहा है नेशनल लेवल का टूर्नामेंट खेलने के लिए। तो ये अगर हो सके कि हम लोग इसको कराएंगे।